भारत ने नीदरलैंड के सामने 180 रन का लक्ष्य रखा है। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम इंडिया ने 20 ओवर में दो विकेट बनवाकर एक सौ उनासी रन बनाए। विराट कोहली 44 गेंदों में बासठ रन और सूर्य कुमार यादव 25 गेंदों में इक्यावन रन बनाकर नाबाद रहे। कोहली ने अपनी पारी में तीन चौके और दो छक्के लगाए। वहीं सूर्य कुमार ने सात चौके और एक छक्का लगाया। दोनों के बीच तीसरे विकेट के लिए 48 गेंदों में पिचानवे रन की साझेदारी हुई। आखिरी पाँच ओवर में भारत ने बिना कोई विकेट बनवाए पैंसठ रन बनाए। कोहली सूर्या के अलावा रोहित शर्मा ने उनतालीस गेंदों में तिरपन रन की पारी खेली। रोहित ने अपनी पारी में चार चौके और तीन छक्के लगाए। वहीं के राहुल लगातार दूसरे मैच में फेल रहे। वह बारह गेंदों में नौ रन बना सके। पाकिस्तान के खिलाफ पिछले मैच में राहुल चार रन ही बना सके थे। कोहली ने टी अंतर्राष्ट्रीय करियर का पैंतीसवां और इस वर्ल्ड कप में लगातार दूसरा अर्धशतक लगाया। इससे पहले उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ बयासी रन की नाबाद पारी खेली थी। वहीं रोहित ने टी अंतर्राष्ट्रीय करियर का उनतीसवां अर्धशतक लगाया था। 11 रन पर राहुल के आउट होने के बाद कोहली और रोहित ने छप्पन गेंदों पर तिहत्तर रन की साझेदारी निभाई। राहुल को वामी के रन और रोहित को फ्रेड क्लासेन ने आउट किया। इसके बाद तो कोहली और सूर्य कुमार ने तूफानी बल्लेबाजी की और भारत को एक सौ उनासी रन तक पहुंचाया। कोहली और सूर्य कुमार के बीच टी में यह चौथी पचास प्लस रन की साझेदारी रही।